अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Gemcal Plus कैप्सूल के बारे में। इस कैप्सूल के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है और क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए ढाई सौ रुपये में जो है ये आपको 10 सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल मिलती हैं। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो है alkem lab वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है, आपने नाम सुना होगा। अब देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको खरीद सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। तो उसके लिए जो है मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप जो है इसको घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। अब हम बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या क्या है। तो देखिए इसमें है कैल्शियम, कैल्सीट्रॉयल जिसको आप vitamin d3 भी बोलते हो। इसके अलावा इसमें है vitamin K2-7, vitamin B twelve, magnesium, sodium, boron, zinc. इस प्रकार से इसमें इंग्रेडिएंट हैं जिससे ये जो है Gemcal Plus कैप्सूल बनाई गई है। अब हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। आप ये लेते हो तो क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो देखिए ये मेनली बनाई गई है आपकी बोन के लिए, आपकी हड्डियों के लिए, आपकी हड्डियों को ये मजबूत करती है। या फिर आपको कोई बीमारी है जैसे कि आपकी हड्डियां कमज़ोर हो गई हैं या फिर ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोमैलेशिया, तो इस प्रकार से ये जो है Gemcal Plus काम करती है। अब अगर आपको fracture हुआ है, अगर आपकी हड्डी टूट गई है तो उस कंडीशन में भी ले सकते हैं, आपकी जो हड्डियां हैं वो जल्दी जुड़ेंगी। इसके अलावा आपके मसल्स को ये मजबूत करती है और अगर आपको मसल्स में दर्द होता है तो उसमें भी फ़ायदेमंद है और हड्डियों में दर्द होता है तो उसमें भी फ़ायदेमंद है। तो देखिए अगर आपको कैल्शियम की कमी हो जाएगी तो आपको मसल्स में भी दिक्कत हो सकती है और हड्डियों में भी दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा जिनको गठिया की बीमारी है, आर्थराइटिस है, वो इसको ले सकते हैं। और ये जो है कैल्शियम एब्जॉर्ब करती है। अगर हम बात करें जो भी आप खाना खाते हैं तो उससे आपको बहुत सारे विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन ये सब मिलते हैं, तो उनमें से कैल्शियम भी होता है। लेकिन आपको जो भी खाने से कैल्शियम मिल रहा है तो वो एब्जॉर्ब होना भी ज़रूरी है। अगर एब्जॉर्ब नहीं होगा तो उस कैल्शियम का कोई मतलब नहीं है। तो ये कैल्शियम को अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब भी करती है और इसके अलावा आपके जो नर्व सेल्स हैं उनके लिए अच्छी होती है, आपके नसों के लिए भी अच्छी है। और इसके अलावा आपकी आर्टरीज़ जो होती हैं उनको ये हेल्दी रखती है। इसके अलावा आपके ब्लड वेजल्स के लिए भी अच्छी है। और देखिए ये जो आर्टरीज़ होती है उसमें कैल्शियम को डिपॉजिट नहीं होने देती है। अगर आपको कैल्शियम बहुत ज़्यादा हो जाए ओवरडोज में, तो कई बार होता क्या है कि वो आर्टरीज़ में भी कैल्शियम डिपॉजिट हो जाता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है।
ये क्या करती है कि कैल्शियम को आर्टरीज से हटाती है, उनमें डिपॉजिट नहीं होने देती है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, मतलब कैल्शियम भी मिलता है और कोई नुकसान भी नहीं इसके। अब देखिए ये आपके हार्ट के लिए भी अच्छी है और जो ओल्ड पर्सन हो जाते हैं वो बिल्कुल ले सकते हैं, ओल्ड एज में काफ़ी ज़रूरत पड़ती है। और जो female होती हैं, ख़ास तौर से जो female होती है मीनोपॉज में इसको ले सकती हैं। मीनोपॉज में जो है काफ़ी समस्या होती है तो उस कंडीशन में कैल्शियम दिया जाता है। और प्रेगनेंसी में भी ले सकती हैं लेडीज़ इसको, और आफ्टर प्रेगनेंसी आफ्टर डिलीवरी भी इसको ले सकती हैं। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में। इधर मैंने आपको जो जो मेन मेन फ़ायदे थे उनके बारे में बता दिया है। तो देखिए डोज जो है आपको एक कैप्सूल एक दिन में एक ही बार लेना है और इसको खाना खाने के पहले भी, खाना खाने के बाद भी ले सकते हो, लेकिन आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। और इसको आप दूध के साथ भी ले सकते हो, पानी के साथ भी ले सकते हो। अब इधर देखिए मेल female कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है। और प्रेग्नेंट लेडी बिल्कुल इसको ले सकती हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से, क्योंकि प्रेगनेंसी में ऑलरेडी बहुत सारी पहले से मेडिसिन चल रही होती हैं, तो उस कंडीशन में आप जो है एक बार डॉक्टर से या गायनेकोलॉजिस्ट से सलाह करके ही इसको लें। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो नोजिया टाइप आपको हो सकता है, पेट खराब हो सकता है, ये कुछ इसके साइड इफेक्ट है। हालांकि कोई इसका ऐसा मेन या ज़्यादा कोई ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है। अब देखिए अगर आप पहले से कोई आप कैल्शियम या डी थ्री की मेडिसिन ले रहे हैं तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो मैं मना करूँगा, क्योंकि ओवरडोज नहीं करना चाहिए कोई भी मेडिसिन का। तो कोई भी कैल्शियम या कोई vitamin d3 या कोई vitamin d3 का सही से आप ले रहे हैं तो उस कंडीशन में डॉक्टर से सलाह करें तो बेहतर रहेगा। बाकी कोई दूसरी मेडिसिन आपकी चल रही है, जैसे कि कोई भी आयरन की, डायबिटीज़ की, बीपी की, कोई भी, तो उसके साथ बिल्कुल इसको ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर। हालांकि आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए, और लंबे समय तक भी इसको लिया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर की सलाह से लें तो अच्छा रहेगा। अब रिजल्ट के बारे में बात करें तो देखिए एक महीने आप इसको लेके देखिए, एक महीने बाद आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा या रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Gemcal Plus कैप्सूल लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, जंक फूड, ज़्यादा ऑयली खाना, मीठा खाना, ये सब नहीं खाना है। ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आपको हेल्दी डाइट लेना है, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखना है। इसके अलावा थोड़ा सा सनलाइट लें, धूप लें, क्योंकि धूप से जो है हमको नेचुरल विटामिन डी मिलता है। तो जो लोग बिल्कुल धूप में नहीं निकलते हैं तो उनको जो है कैल्शियम या डी थ्री की कमी हो सकती है या फिर हो जाती है। या फिर ऐसा भी देखा गया है कि जो वेजिटेरियन है, वेजिटेरियन को भी कैल्शियम की कमी हो जाती है, क्योंकि नॉन वेज में अच्छा खासा कैल्शियम होता है, इसलिए नॉन वेजिटेरियन को जो है कैल्शियम की कमी कम देखी गई है उनमें। तो दोस्तों मेरा वीडियो देरी ख़त्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है आपको हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.